हेलो दूस्तों मेरे नाम है वीजे फाइनली अविलेबल है मरक पास Poco का M2 Pro साथ में अविलेबल है उसका भाई Poco X2 दो कजन भाई अविलेबल है Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max और एक है Competition अविलेबल जो कि है Motorola One Fusion Plus हम करने वाले हैं इन सभी फोन में Speed Test comparison और बताने वाले हैं कि यहां पर जो है कौन सा फोन बैटर है क्योंकि यह पांच हो ही फोन जो है एक दूसरे को काफी अच्छी से टकर देते हैं और सभी जो वेरिंट है हमारे पास वो है 6GB RAM के साथ में तो करते हैं यहां पर Speed Test comparison और बताते हैं कि कौन सा फोन जो है बैटर रहने वाला है अपके लिए तो अगर को Speed comparison जो है हम यहां पर दो pattern से करने वाले हैं जो कि first होगा वो होगा यहां पर downloading test अब यहां पर screen पर install है available जो कि almost 12 application एक play store और available है जिसमें हम download करने वाले है application को Subway server हम जो है download करते हैं जो कि almost 100MB के application है सबी phone में पहले कर लेते हैं uninstall को और देखते हैं कि यह कौन सा phone जो है पहले download कर लेता है तो यहां पर पहले uninstall करता हूं Subway server को वापस से reinstall करता हूं सबी phone में एक ही जो है Wi-Fi connectivity available है सोबसत्ते तो पहले का एक साटरी है मिझणल सबादी पहले है सबादी का कर開始 मांअब चले है लञख जए जंक का करने मांःवादी अर्ग्ताक्रत imparit आपे आपे हैं कर दो कर दो कर दो कर दो तो अर हमने दिखा यहाँ पर Poco X2 ने सबसे पहले डाउनलोड कर लिया है यहाँ पर सब्वेश सर्फवर यहाँ पर थोड़ा बहुत 1-2 सेकंड का फरक हो सकता है क्योंकि क्यों कौनर की यहाँ पर दोनों फोन से वहाँ पर पहले डाउनलोडिंग स्टार्ट क्या था दो सेकंड का हम यहाँ पर उनको यहाँ पर दे सकते हैं कि मतलब हम आपका साथ देंगे बीच वाले फोन्स का लेकिन यह तो यहाँ पर 2-3-3 मिनट लेट डाउनलोड हो रहे हैं इतना हम कॉम्परमाइज नहीं कर पाएंगे तो हमने यहाँ पर देखा सबसे पहले डाउनलोड करता है पोको का X2 सेकंड नमर पर आता है पोको का हिब भाई मतलब पोको M2 प्रो और उसके बाद में यहाँ पे मोटोरा वन फूजन प्लस और जो पोको के कजन भाई है वो आते हैं सबसे लास्ट में लेकिन अब जो है असली कॉंपेटिशन होने वाला है क्योंकि हम करने वाला है टाइमर के साथ में काउंट और 12 अप्लेकिशन को वन पाई बन ओपन करते हैं देखते हैं कि टाइमर के साथ में जो है कौन सा फोन विन रहता है तो मज़ा आने वाल है पूरा देखने यहां पर यह अजय को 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 अजय क उल्ट आण जेजी आण बाल रहां, जेखला है जेखला है, तहां जेखला है, तहां जेखला है। झाल झाल प्हुष लजटाए्ट प्हाल झाल झाल Alt झाल झाल कि में रहीं झाल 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 तो हमने यहाँ पर टाइमर के साथ भी वन बाइवन एप्लेक्शन को ओपन किया, हमने देखा हैं कि यहाँ पर आल्मूस्ट आपको सभी में सिमिलर आपको टाइम पर्फोर्मेंस देखने को मिलता है, मतलब लगबग आल्मूस्ट सभी में ही सिमिलर है, लेकिन आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ आपको एक दो मिलेट का फरक देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर सभी वेरिंग जो है 6GB RAM के हैं और इसके लावा यहाँ पर जो कॉम्परडिक्शन है काफी तगड़ा है, क्योंकि Snapdragon 720G, Snapdragon 730G, अल्मूस्ट परफॉमेंस से मिलता है, कुछ-कुछ दिवाइजिस में आपने हाँ पर हमको अलग देखने को मिलता है, या फिर लोवर या फिर अपर, लेकिन हाँ पर हमने सभी 5 phones को comparison किया है, सभी में almost similar performance देखने को मिलने वाला है, तो बस यह था आज के वीडियो में, अमीर आपको मारा वीडियो पसंद रहेगा, तो लाइक करना मत बूलना, कमेंट करके बताना कि आपका favorite phone कौन सा है, तो प्लीज आप कमेंसेशन में कमेंट करके जरूर से बता सकते हैं, सब्सक्राइब नहीं कि अब तक हमाई चैनल को जरू सब्सक्राइब करना जिससे कि आपको लेटेश वीडियो का अपडेट्स देखने को मिलते रहेंगे, बहुत इतना ही था अच के वीडियो में, विर्देखने के लिए बहुत बहुत दन्यवाद, आपको दिन शुपू, मिलते हैं से कसी अगले वीडियो में,